सो गाइस देखिए एटार्ड रिएक्शन को याद रखने के लिए बहुत ही सिंपल सी ट्रिक आपको याद रखनी है। ये ट्रिक इतनी ज़्यादा सिंपल है कि इसके बाद आप कभी भी एटार्ड रिएक्शन को नहीं भूलेंगे, ठीक। तो चलिए ट्रिक को आपको ध्यान से सुनना है। तो देखिए एटार्ड नाम के जो साइंटिस्ट हैं यहाँ पे, वो एक व्यक्ति से बोलते हैं जिसका नाम है तोतले बेंजल, ठीक। वो एक व्यक्ति जिसका नाम तोतले बेंजल है, उससे एटार्ड साहब बोलते हैं तोतले बेंजल क्रो मिलेगा कल। एटार्ड साहब बोलते हैं तोतले बेंजल क्रो मिलेगा कल। अब देखिए यहाँ पे, अब देखिए एटार्ड से सिंपली हम लोग याद रखेंगे एटार्ड रिएक्शन और तोतले बेंजल। अब देखिए तोतले बेंजल के तोतले से हम लोग याद रखेंगे टॉलिन, जो कि रिएक्टेंट की तरह यूज होता है किसमें, एटार्ड रिएक्शन में। तोतले बेंजल और बेंजल से हम लोग याद रखेंगे कि एटार्ड रिएक्शन में benzyl aldehyde as a product हमको मिलता है। अब ट्रिक का लास्ट वाला सेगमेंट बच जाता है जो कि है क्रो मिलेगा कल, क्रो मिलेगा कल। तो क्रो मिलेगा कल से हम लोग सिंपली याद रखेंगे C R O two C L two, C R O two C L two, जो कि एज ए रिएजेंट यूज होता है एटार्ड रिएक्शन में। सो एक बार और हम लोग ट्रिक को रिमाइंड कर लेते हैं। तो देखिए एटार्ड नाम के साइंटिस्ट है, वो एक व्यक्ति से बोलते हैं जिसका नाम होता है तोतले बेंजल। वो तोतले बेंजल से बोलते हैं कि तोतले बेंजल क्रो मिलेगा कल। तो देखिए एटार्ड से सिंपली हम लोग याद रखेंगे एटार्ड रिएक्शन, तोतले से याद रखेंगे टॉलिन जो कि एज ए रिएक्टेंट यूज होता है एटार्ड रिएक्शन में, बेंजल से याद रखेंगे बेंजल एल्डिहाइड जो कि एज ए प्रोडक्ट बनता है एटार्ड रिएक्शन में, और क्रो मिलेगा कल से याद रखेंगे C R O two C L two जो कि एज ए रिएजेंट यूज होता है एटार्ड रिएक्शन में। सो ये थी बहुत ही सिंपल सी ट्रिक।